हे गाइस, कैसे हो आप लोग? दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं मेक योरसेल्फ यूनिक। कल का एक वीडियो सीरीज था जिसमें मैंने आपको समझाया था कि कौन-कौन से सॉफ्टवेयर सीखने चाहिए और किस-किस सीरीज में सीखने चाहिए, और उसी टाइम पे मैंने आपको बोला था कंफ्यूज मत हो जाना कि पहले STAAD सीखूं या फिर पहले ETABS सीखूं या फिर दोनों में से कौन सा सीखूं, बोला था ना इसके बारे में। तो आज का जो वीडियो, इस वीडियो में मैं कंप्लीट टेक्निकल डिस्कशन करूंगा कि किसको STAAD सीखना चाहिए, किसको STAAD, अ, ETABS सीखना चाहिए और कब सीखना चाहिए। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, समझते हैं टेक्निकल वे में क्या पहले सीखना चाहिए और क्यों पहले सीखना चाहिए, इसको टेक्निकली समझना, ठीक है। नॉन टेक्निकल तो कोई भी आपको बता देगा कि भाई पहले ये सीख लो, पहले ये सीख लो। देखो STAAD.Pro आपको सबको पता है, ये बेंटली कंपनी का सॉफ्टवेयर है और ETABS जो है ये CSI company का सॉफ्टवेयर है, राइट। अब दोनों का काम क्या है? दोनों का काम एक्चुअली में तो सेम है, ठीक है, दोनों का काम एक्चुअली में सेम है। लाइक ये भी बिल्डिंग की एनालिसिस करता है, वो भी बिल्डिंग की एनालिसिस करता है, बट हमें क्या सीखना चाहिए? तो हमें सीखना चाहिए सबसे पहले, अगर हम फ्रेशर लेवल पे हैं तो हमें सबसे पहले STAAD.Pro सीखना चाहिए। क्यों? क्योंकि STAAD.Pro पे सबसे पहली चीज ये है कि अगर नॉन टेक्निकल वे में देखा जाए तो सबसे ज्यादा जो जॉब मिलेगी इंडिया में वो STAAD.Pro पे मिलेगी। तो भाई हमारा, हम सीख भले लें लेकिन अगर जॉब नहीं मिला तो हमारे किस काम का। तो पहला काम करना है कि जॉब के लिए तो STAAD.Pro सीख लो। दूसरा बेनिफिट क्या है, जितने भी स्मॉल स्ट्रक्चर्स हैं उनको बहुत ही इजीली STAAD.Pro के अंदर बनाया जा सकता है और ज्यादातर जो कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं अभी भी इंडिया में वो स्मॉल स्ट्रक्चर्स के हो रहे हैं। बड़े सिटीज को छोड़ दो तो छोटे सिटीज में क्या हो रहे हैं, G plus four, G plus five, G plus six, ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर्स बन रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे स्ट्रक्चर्स के लिए STAAD.Pro बेस्ट है, ठीक है, जिसमें डायनेमिक एनालिसिस करने की रिक्वायरमेंट नहीं है वो, ठीक है। साथ ही साथ एक और बेनिफिट मैंने देखा है कि भाई इसमें S F D, B M D, deflection, ये सब बहुत छोटी-छोटी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाती हैं। पढ़ाते टाइम भी ये बड़ा इजी होता है, इसलिए बच्चों को समझ में STAAD.Pro जल्दी आता है कंपेयर टू ETABS, ठीक है। कुछ लोग होंगे जिन्हें बोलेंगे नहीं सर ETABS मुझे ज़्यादा अच्छा, बट जो हम लोग पढ़ाते हैं, एक्सपीरियंस किया है, तो जब टीच करते हैं तो STAAD.Pro इतना जल्दी लड़के पकड़ लेते हैं कंपेयर टू ETABS की, लगता है कि हाँ यार ये थोड़ा फ्रेंडली है। चलिए अब बात करते हैं ETABS कब सीखना चाहिए। ETABS सीखना चाहिए अगर आप हाई राइज बिल्डिंग की एनालिसिस और डिजाइन सीखना चाहते हो या फिर उन, उनके प्रोजेक्ट्स करना चाह रहे हो, जो भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जैसे JW है, ठीक है, विनायक कंस्ट्रक्शन, ऐसे बहुत ढेर सारे हैं जो कि बहुत बड़े बड़े स्ट्रक्चर्स को डिजाइन करते हैं, ठीक है। ऐसे कंपनियां प्रीफर करती हैं ETABS, क्योंकि ETABS में हाई राइज बिल्डिंग की एनालिसिस बहुत जल्दी होती है। एक बार हम लोग ऐसे एक क्लास पढ़ा रहे थे तो मैं STAAD.Pro में जी प्लस एट का स्ट्रक्चर ले लिया, पूरे क्लास में वो मतलब एक क्लास में केवल एक बार मुश्किल से एक बार एनालिसिस हो रहा था, मतलब एकदम सिस्टम स्लो हो जाता है और उसकी वर्किंग स्लो हो जाती है। बट वही सेम प्रोजेक्ट हम लोगों ने जब ETABS पे किया तो फटाफट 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 हो गया और एक क्लास में ही पूरा प्रोजेक्ट लेवल लगभग डन हो गया था। तो मतलब यह है कि अगर हाई राइज बिल्डिंग के लिए आप सीख रहे हो, dynamic analysis like push over, P delta analysis या फिर रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम एनालिसिस, इन सबको सीखने की कोशिश कर रहे हो तो आप ETABS के लिए जाइए, ETABS ज़्यादा बेटर है। प्लस ETABS का जो भाई है, जो उसका छोटा भाई है, वो कौन है, safe या CFE, right, वो फुटिंग के लिए सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर है, ठीक है। मेरा एक्सपीरियंस अब तक यही रहा है कि उसका फुटिंग का डिजाइन मुझे सबसे बेहतरीन लगता है।
स्लैब के लिए काफ़ी बेहतरीन उसको माना जाता है, ठीक है। तो इसलिए अगर ETABS सीख रहे हैं तो ETABS के साथ safe नहीं सीख रहे हैं तो आप ये समझिए कि आप टी शर्ट तो पहन रहे हैं बट नीचे पैंट नहीं पहन रहे हैं। क्यों? क्योंकि टी शर्ट है सुपर स्ट्रक्चर और पैंट क्या है, सब स्ट्रक्चर्स। मतलब आपका जो बिल्डिंग है वो सुपर, सुपर स्ट्रक्चर है और जो फुटिंग्स है वो क्या है, सब स्ट्रक्चर्स है। फुटिंग केवल करना है safe से। तो इसलिए याद रखिए, अगर हाई राइज बिल्डिंग के एनालिसिस और डिजाइन सीखना चाहते हैं, डायनेमिक एनालिसिस अच्छे से सीखना चाहते हैं तो आप ETABS के लिए जाइए। अगर आपको बेसिक्स कॉन्सेप्ट, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं कि स्लैब पे सेल्स कैसे होते हैं, एफ ई एम यानी फाइनाइट एलिमेंट मेथड क्या होता है, उस पर कैसे एनालिसिस करते हैं, STAAD फाउंडेशन को पर कैसे वर्क करते हैं, आरसी डिजाइनर पे कैसे वर्क करते हैं, ये छोटी छोटी चीज़ें सीखना है। सो, जो सपोर्ट होता है, सपोर्ट के टाइप्स कौन कौन से होते हैं, इसको बेहतरीन लेवल पे सीखने के लिए मेरा प्रेफरेंस अब तक का यही रहा है कि आप STAAD.Pro सीखिए। और लगभग छः साल का मेरा एक्सपीरियंस है जिसमें मैंने यही सीखा है कि भाई ये ईजी पड़ता है। तो बिगनर्स पहले STAAD.Pro सीखें, उसके बाद ETABS सीखें, ये क्लियर है। अब कई लोग सोच रहे होंगे सर बहुत पैसा लगता है, इसकी वजह से हम केवल एक ही सीखना चाहते हैं। तो मेरा सजेशन है कि पहले आप STAAD.Pro सीखिए, जॉब STAAD.Pro पे जल्दी लग जाती है। जब आपके पास पैसे हो जाए तो आज के टाइम में ऑनलाइन माध्यम से बहुत अच्छे अच्छे हैं, हज़ार पंद्रह सौ रुपये की फीस में आपको लगभग लगभग बहुत कुछ सिखा दिया जाता है। हम लोग के टाइम पे बिलीव नहीं करोगे, मैंने ETABS की जो क्लास लगाई थी सोलह हज़ार रुपये फीस दिए थे, कितने, सिक्सटीन थाउजेंड फीस दिए थे। और अभी हम लोग वही सर्विस इवन उससे कहीं ज़्यादा, क्योंकि अभी एक्सपीरियंस आ चुका है हम लोग के पास। हमें तो फ्रेशर लड़के इंस्टीट्यूट में क्या होता है, ज़्यादातर फ्रेशर्स लड़के पढ़ाते थे, लेकिन अभी हम लोग एक्सपीरियंस के बाद भी बहुत ही नॉमिनल फी में Unique Civil एप्लीकेशन पे पढ़ा देते हैं। और भी बहुत से लोग हैं ऐसे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आप उनसे भी सीख सकते हो। बट लास्ट में करना चाहूँगा कि जो भी सिखा रहे हैं थोड़ा सा उनका नॉलेज भी देख लेना, ठीक है, क्योंकि अगर फ्रेशर्स ETABS आपको सिखाएंगे तो बिलीव करिए आधा ही समझ में आएगा, मुझे भी आधा ही आया था, क्योंकि उनको डायनेमिक पता ही नहीं है, ठीक है। अगर मैं उनसे बोलूं कि पी डेल्टा एनालिसिस करते क्यों है, पता ही नहीं है। सॉफ्ट स्टोरी कौन सी है और क्यों हुई सॉफ्ट स्टोरी, बेस ईयर क्यों आया, ऐसे छोटे छोटे टेक्निकल टर्म्स हैं जो कि फ्रेशर्स को नहीं पता रहते। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आप ETABS सीख रहे हैं तो किसी एक्सपीरियंस पर्सन से सीखिए, और STAAD.Pro भी इवन उसी से सीखना चाहिए। बट चलिए STAAD.Pro में आप थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, एक दो साल का भी एक्सपीरियंस है तो आपको बेसिक चीज़ें ही रहती है तो क्लियर हो जाता है। चलिए, होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि ETABS बेटर है या फिर STAAD.Pro बेटर है। टेक्निकल टर्म भी मैंने समझा दिया आपको, फिर से बता रहा हूँ, लास्ट बता रहा हूँ कि आपको पहले STAAD सीखना चाहिए फिर ETABS। मैंने इसीलिए ऑल इन वन जो अपना कोर्स बनाया पहले मैंने उसमें STAAD.Pro डाला है, अगर आप लोगों ने ध्यान से देखा होगा तो, और नीचे ETABS डाला है क्योंकि यही राइट वे होता है सीखने का। चलिए, thank you so much for watching this video. अगर आपको इस तरीके के छोटे छोटे टेक्निकल टर्म्स में कंफ्यूजन होता है तो यार कमेंट किया करो, कमेंट करने में मुश्किल से आपको दो मिनट लगता है, बट हमें ये आइडिया लग जाता है कि आपको प्रॉब्लम्स क्या हो रही हैं, और आपकी जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं उसी को सॉल्व करने के लिए Unique Civil बना हुआ है। मेरा हमेशा कॉन्सेप्ट यही रहा है कि जो लोग कर रहे हैं मैं वो नहीं करता हूं, ठीक है, जो लोग नहीं कर रहे वो प्रॉब्लम्स कौन कौन सी हैं उनको मैं सॉल्व करने की कोशिश करता हूं, और I think ये वैसे ही प्रॉब्लम्स है जिसको लोग कम फोकस कर पा रहे हैं। चलिए, जय हिंद, जय भारत।